नमस्कर दोस्तों आप सबको बहुत बहुत स्वागत है हमारा गाड़ेनिंग चैनल प्रमधुद्यान पर तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में में कुछ इंपोर्टन बात आप सबके साथ सेयर करने जा रहा हूं ताकि बहुत ही जरूरी है आपके क्राशन थमेंगे प्लांट के उपर अभी करने के लिए क्योंकि अगर आप इस समय इसमें बहुत भर के फिर से फुल पाना चाहते है तो आप सबको ये वाला काम जरूर करना पड़ेगा देखिए अभी इन पर कितने सारे कलियें बन रहे एक तो हमें कहीं पर बताया जाता है कि अभी इस टाइम पर फ्लारिंग नहीं लेना चाहि क्योंकि एन एक साल के रहे हमें प्लांट को सेव करना है देखिए प्लांट में अगर इस तरह से आपका एकदम हिपी ग्रूथ हो चुका है और भी फिर भी इसमें बहुत सारे कलिया आ रहा है तो मैं तो बताऊंगा कि आप सबको फिर से एक बार फ्लारिंग लेना चाहिए क्योंकि यह साल में एक ही बार फ्लारिंग करता है अगर फ्री में हमें बहुत ही आसानी से सेकंड टाइम के लिए फ्लारिंग मिल जाता है तो उसमें ले लेने से कुछ भी खराप नहीं होता है मुझे इससे लगता है तो यह भी मेरा परसनल बात है तो इसलिए मैं मैं करता और वह बहुत ही जल्दी प्लांट फिर से अपनी ग्रोइंग स्टेज में चले जाए फ्लावरिंग देने के बाद और उसमें से हम एन एक साल के लिए बहुत ही अच्छा सा एक मधर प्लांट रेडि कर सके देखिए यहां पर जितने सारे बर्स आ रहें बर्स कहां पर आ रहे सभी ब्रांचेस के टिप पर और देखें नीचे से यहां पर यह बहुत सारे नए नए ब्रांचेस भी निकल रहे तो यह जो छोड़े ब्रांचेस है इनका भी उपर फिर से हमें बाड़िंग लेना है क्योंकि एक ही साथ यह जो पुना भेराइटी है इसलिए प्लांट बहु हिस्सा था यहां पर देखें यह भी जमिन से इसका नया ग्रोथ निकला है इसमें फ्लावरिंग नहीं होगा यह जो ग्रोथ निकल रहे इसको हम नेक साल के लिए सेब करेंगे मौदर प्लांट का काम कर सकता है वह और यह जो सभी अभी कलिया आ रहा है मैं मुझे लगता है कि इस पर मेरा यह प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग करेंगा क्योंकि अभी यह सब भी जितने भी कलिया आए है वह सभी ग्रोथ भी कर रहे हैं यह काफी दिनों से बड़े हो रहे हैं पर धीरे धीरे थोड़ा सो रहा है क्योंकि अभी समर सीजिन हमारा यह का सेरिंग और यह छोड़े-छोड़े काम जो करना है पहला काम होता है इन पौधों के उपर यह जो बड़े-बड़े लेपस है इनके कारण प्लांट बहुत ही बुसी हो जा रहा है तो मैं क्या करूंगा अभी इनको हटा दूंगा तो देखिए मैं कैसे हटाता हूं उसी प्रकार आप भी हटा देंगे आपके प्लांट से तो देखिए अभी मैं यहां पर नीचे से जिसने भी बड़े-बड़े पत्ते हैं वह सब हमारे अभी काम के लिए कोई भी जरूरत है नहीं और वह इसे लगे रहने से प्लांट पर जब पानी देते हैं या फिर रात में पाले पड़ते हैं तो प्लांट फॉंगस का पसिबिलिटी है तो इसी प्रकार में यह सब भी जितने भी बड़े-बड़े लिप से उन सब को हटा लूँगा और यह कंपोस्ट बीन में भी डाल दूँगा यह जायस नहीं देने जाने दूँगा और इसी प्लांट को लास् होती अच्छी तरह से बुसी होकर निकलाया है देखिए इस तरह से सिर्फ आपको कटिंग रखना है और नीचे कि जितने भी बड़े-बड़े पत्ते हैं उन सब को हटा देना चाहिए तो चलिए मिलते हैं यह सभी प्लांट के पत्ते को बड़े-बड़े जितने भी जरु हार निकले बड़ा है और इस तरह से जितने भी पूराने एकदम से विक स्टेम थे इन पर अभी ग्रोथ नहीं है इनकी जो बड़ा ही वो ग्रोथ नहीं हो रहे तो इन सब को मैंने भी हटा दिया हूं यह तो मेरा छोटा सा प्लांटर है इसलिए थोड़ा दिक्कत हुआ का थोड़ा सा हलका क्योंकि अभी समर सेजिन हो रहा है तो इसलिए है भी इसको यह भी फर्टिलाइजर नहीं देना का तो अभी इसलिए थोड़ा सा इसमें लीफ कंपोस्ट वगरा आप भर में कंपोस्ट वगरा दे सकता है एकदम गोबर का खाद या फिर कुछ सोर्सों की स अभी नहीं देना चाहिए अभी प्लांट जल सकता है एकदम दूप के मारे और इसको एक बार अच्छे से खाद बगरा देने के बाद इसमें वाटरिंग कर देना चाहिए देखिए अभी यहां पर एकदम नीचे के साइड भी आप सबको अच्छे से दिख रहा होगा यहा पर एकदम नीचे तक हावा और धूप पहुंस पाएगा और उपर से नीचे तक जितने भी ब्रांचे से जितने भी नोड़ पार्ट से उन सब में भी फिर से ग्रोथ हाएगा इसलिए मैं आप सबको यह बाला ट्रिक सेयर किया क्योंकि मैंने लास्ट टाइम यह बाला ट्र तो चलिए फिर मिलते हैं और कुछ नए अपडेट के साथ गाड़न में क्या काम होगा तो उसके बाद फिर मिलेंगे अगर नए है तो चैनल को जरू सब्सक्राइबर नहीं होते हैं तो 95 परसंट लोग जो बीना सब्सक्राइब किये हुए देख रहे हैं तो फ्रेंस आप स सबको एक रिक्विस्ट है कि जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यह थोड़ा सब मोटीविशन मिलेगा आप सब के साथ बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो सेयर करने के लिए तो फिर मिलेंगे और कुछ नए अपडेट में तब तक के लिए रहता हूं सो थैंक पर वाचिंग प्रमदूद्यान